हök इसम अगाई आज आज हम चिकेंगे मॉर्ड थे मुवी का तेरी जुकिनजर सौंग आप कीजिए गाने का ओरिजिनल स्केल जोए वो बी मेजर के की में है अगर आपको सेम वही की में बजाना है तो यह कोड आप केपो 4th fret में लगा के प्ले कर सकते है अगर आप G मेजर के की में बजाएंगे तो और आपको सेमेड्डे स्केल होग तो यह केपो 4th fret में लगा के ट्राइ कीजिए पिर वो बी मेजर होग तो लोलाग तो 2nd में अपको 3rd में लगा के ट्राइ कार सकते है So, let's see the court creating song G be minor B minor A minor D major C major और फिर A major so these are the chords in the song G, B minor, A minor D, C, और फिर A major काने का स्ट्रॉमिंग पैटन कुछे से जाता है down, down, up, up, down, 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 up, up, down, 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 down so wars आपको एसे सुरू करना है चाहे कुछ ना कहना भले चुप तू रहना मुझे है पता तेरे प्यार का G major में दो राउंद, B minor में एक राउंड और फिर D major में एक राउंड चाहे कुछ ना कहना भले चुप तू रहना मुझे है पता तेरे प्यार का घामोश चहरा आँखों पे पहरा खुद है गवा तेरे प्यार का उसके बाद कोरस आता है तेरी जुकी नजर तेरी हर अदा मुझे कह रही है ये दास्ता कोरस में क्या करना है C major में full round उसके बाद A minor और D major में आफ आफ तेरी जुकी नजर तेरी हर अदा मुझे कह रही है ये दास्ता कोई शक्स है जो के हिंदी नो तेरे जहनो दिल पहचा गया तेरी जुकी नजर तेरी हर अदा मुझे कह रही है ये दास्ता कोई को एंड करते वक्त लास्ट में अगर आप आप आमिंग करना चाहते तो G major प्ले कर सकते बीच में transition करते वक्त आप क्या प्ले कर सकते है जी वी माइनर सी और फिर दी एक और प्ले कर सकते हैं तो म्यूजिक के बाद आपको वी माइनर से शुरू करना है तेरी जुल्फ जब भी भी घर जाती है ए हसी तो हसी और हो जाती है क्या करना है आपको वी माइनर में फॉल वजान आए उसके बाद सी और जी में आफ आफ सेकंड राउन में आपको वी माइनर उसके बाद ए माइनर और दी में आफ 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 तेरी जुल्फ जब भी भी घर जाती है ए हसी तु हसी और हो जाती है जो किता बो में पड़ ते रहे आज तक वो परी हमको तुछ में नजर आती है तेरी बावो में पनावो में रहना मुझे अंदम सदा तेरी यादो में निगावो में रहना मुझे अर्दम सदा तेरी बावो में पनावो में रहना मुझे अंदम सदा सब्सक्राइब गालेशन अब आगे के वर्स में भी से मेसा ही कोड़ प्रक्रेशन लगता है सो कोई भी कन्विशन ने तो मुझे आप कॉमेंट में पूछ सकते हैं और इफ वा न्यू तो दे चैनल देन प्लीज दोन फोगेट तो सब्सक्राइब मैं चैनल